नमस्कार, welcome, सुस्वागतम। BSTC PTET 2022 की आज की क्लास में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ राजस्थान जी के जिले और संभाग पार्ट थ्री से संबंधित आज की क्लास। तो इस क्लास को पूरा जरूर देखें और जो भी सवाल 40 आपको आज हल करवाने वाला हूँ बहुत बेस्ट आपके होने वाले हैं और एग्जाम के अंदर भी अच्छे से आपके दो से तीन सवाल मिलने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए आज की प्रश्नमाला को शुरू करते हैं। राजस्थान के परिधीय जिलों की संख्या कितनी है? परिधीय क्या है भाई, सबसे पहले इसको समझना होगा। तो परिधीय का मतलब है ऐसे जिले जिनकी सीमा किसी पड़ोसी राज्य या जो देशों से लगती है, यानी परिधि पर स्थित है, इसको परिधि कहते हैं। आपको पता होगा वृत्त की परिधि, और इसके ऊपर जो जिले टच है उनको परिधीय जिले कहते हैं। तो ऐसे जिलों की संख्या कितनी है भाई, 21 या 23 या 25 या 27। तो आपको पता होगा 23 जिले हैं जो केवल अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं और 4 जिले ऐसे हैं जो अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों सीमाएं बनाते हैं। तो 4 में से 2 तो कॉमन है जो राज्य और देश दोनों से बनाते हैं, तो वो तो 23 में साथ में आ गए। केवल 2 ऐसे हैं जो अंतर्राज्यीय बनाते हैं, तो 23 और 2 कुल 25। सी आपका सही आंसर हो जाएगा। क्या सही आंसर होगा भाई? स सही आंसर है, यानी 25 परिधीय जिले हैं। आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। जैसलमेर भारत का सबसे बड़ा जिला है, तो उसका स्थान कौन सा है आपको बताना है। दूसरा स्थान या तीसरा स्थान या चौथा स्थान या पांचवा स्थान। तो जैसलमेर का तीसरा स्थान है। इससे पहले आपको पता है एक गुजरात का और एक जम्मू कश्मीर का राज्य आता है। राजस्थान का राजस्थान का जैसलमेर जिला वो तीसरा स्थान प्राप्त करता है क्षेत्रफल की दृष्टि से। ब आपका सही जवाब है। राजस्थान का तैंतीसवां जिला प्रतापगढ़ किस कमेटी की सिफारिश पर बनाया गया था? प्रतापगढ़ है, उसका गठन 2008 में किया गया। कौन सी कमेटी की सिफारिश पर? Ramesh Chandra committee, Pramesh Chandra committee, Shivraj committee या के एम मुंशी कमेटी। आप कमेंट बॉक्स के अंदर अपने आंसर देते रहिए और फिर आंसर की जांच कीजिए कि आपने सही आंसर दिया या नहीं, आपकी तैयारी कैसी है। तो ये था परमेश चंद्र कमेटी की सिफारिश पर। ब आपका सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? ब परमेश चंद्र कमेटी की सिफारिश पर प्रतापगढ़ जिले को बनाया गया था। राज्य का नवीनतम संभाग भरतपुर कब बना? राज्य का जो सबसे नया संभाग है 2005 के अंदर बना है। कब बना भाई? 2005 के अंदर भरतपुर को बनाया गया था। तो स आपका है वो सही जवाब है। अगले सवाल की ओर बढ़ेंगे। राजस्थान में ऐसे कितने जिले हैं जिनकी सीमा न तो किसी राज्य से लगती है और न ही किसी देश से, यानी इसको अंतर्वर्ती जिले भी कहा जाता है, यानी जिनकी सीमा राज्य या देश किसी से भी नहीं लगती। तो अभी मैंने आपको पीछे बताया था परिधि जिले तो 25 है, तो टोटल कितने भाई? 33 है। तो 33 में से 25 घटा लो, पीछे कितने बचेंगे? 8। तो 8 ऐसे जिले हैं जिनकी सीमा किसी से भी नहीं लगती। तो आपका द है वो सही जवाब हो जाएगा, 8 जिले। ठीक है भाई, आगे बढ़ेंगे। राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा कितनी है? क्या पूछा है? कुल स्थलीय सीमा पूछा है। तीन तरह के सवाल आ सकते हैं, एक आ सकता है अंतर्राज्यीय सीमा कितनी है, एक आ सकता है अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी है, और एक आ सकता है कुल स्थलीय सीमा कितनी है। तो आपको सब उसका हिसाब से जवाब देना है कि क्या सवाल पूछा गया। कुल स्थलीय सीमा पूछी है तो आपका सही जवाब है वो ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? 5920 किलोमीटर, ए आपका सही जवाब हो जाएगा। यदि अंतर्राष्ट्रीय पूछा जाए तो 1070 इसका सही आंसर होगा, और अंतर्राज्यीय पूछा जाए तो 4850 है, जो इसमें ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो वो आपका उत्तर होगा। तो यहाँ सही आंसर क्या हो जाएगा भाई? ए सही आंसर हो जाएगा। आप देख रहे हैं Anil classes YouTube channel, और इसे जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे आपको BSTC PTET 2022 की संपूर्ण तैयारी है वो निःशुल्क करवाई जाएगी। राजस्थान का कौन सा शहर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का अंग है? तो अब पूर्ण रूप से एनसीआर यानी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के अंतर्गत आ गया है हमारा अलवर जिला। कौन सा भाई? अलवर जिला। ब आपका सही जवाब हो जाएगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन मैं सभी सवालों को अच्छे से समझाते हुए आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं। अर्धचंद्र या प्याले जैसे आकार वाला जिला कौन सा है? आपका सवाल है अर्धचंद्र यानी आधे चंद्रमा के समान या इस तरह से प्याले के जैसा दिखने वाला जिला कौन सा है? तो सही जवाब क्या होगा भाई? सीकर जिला है वो प्याले के समान है। और आपको पता होगा इसके अंदर जोत के समान कौन सा जिला है? झुंझुनू जिला है, वो जोत के समान है। तो इस तरह से झुंझुनू है और इस तरह से सीकर है, दोनों की आकृति ध्यान रखेंगे। तो यहाँ सही आंसर आपका हो गया अ, सीकर जिला। ठीक है भाई। राजस्थान की सर्वाधिक लंबी सीमा किस राज्य से लगती है? यानी राजस्थान की सर्वाधिक लंबी सीमा है वो कौन से राज्य से लगती है, ये आपको बताना है। सर्वाधिक लंबी पूछा है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात या पंजाब। आपको पता होगा पंजाब के साथ सबसे कम लगती है कितनी? 89 किलोमीटर, नवासी किलोमीटर। तो सबसे ज़्यादा किसके साथ लगती है भाई? एमपी मध्य प्रदेश के साथ। कितनी? 1600 वर्ग किलोमीटर। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा है वो मध्य प्रदेश और सबसे कम है वो पंजाब है। ये दो याद रखें, बार बार इसके सवाल आते रहते हैं। ठीक है, तो ये मध्य प्रदेश आपका सही जवाब है। आपको नीचे उत्तर भी लिखे हुए दिख रहे होंगे। ये पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे रखा है, उसको ज्वाइन करें। वहां आपको जैसे ही ये पार्ट पूरा होगा ये पीडीएफ मिल जाएगी। सभी समस्त पीडीएफ है वो आपको उस व्हाट्सएप ग्रुप में मिलती रहेगी। अगला सवाल है, क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे छोटा संभाग कौन सा है? जिले का पूछा जाता है, धौलपुर आंसर आता है, लेकिन यहाँ संभाग पूछा है तो नया बना हुआ संभाग है भरतपुर, वो सबसे छोटा संभाग है। कौन सा भाई? 2005 में बना भरतपुर, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन से जिले की सीमा मध्य प्रदेश से लगती है?
कोई से लगती है भाई? एमपी मध्य प्रदेश से। कुल 10 जिलों की सीमाएं लगती है, उसमें से एक यहाँ ऑप्शन में वो कौन सा है? तो सही जवाब क्या है भाई? स सही जवाब है भीलवाड़ा की सीमा है वो एमपी के साथ लगती है, मध्य प्रदेश के साथ लगती है। तो ये देख लीजिए भीलवाड़ा आपका सही आंसर है। राजस्थान में पाक सीमा का सबसे करीबी मुनाबाव स्टेशन किस जिले में है? पाकिस्तान की सीमा के साथ सबसे नज़दीकतम जिला है वो स्टेशन है वो मुनाबाव है। तो वो कौन से ज़िले में? जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर या जालोर? तो बाड़मेर ज़िले के अंदर है और ये मुनाबाव रेलवे स्टेशन बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है क्योंकि यहाँ से पाकिस्तान के लिए सीधी ट्रेन है वो जाती है। तो ये भारत के अंदर घुसते ही पहला जो प्लेटफॉर्म है उसका नाम मुनाबाव है। तो बाड़मेर ज़िले में स आपका सही जवाब हो जाएगा। पाकिस्तान सीमा से सर्वाधिक निकट स्थित जिला मुख्यालय कौन सा है? पाकिस्तानी सीमा से सर्वाधिक नज़दीक स्थित जिला मुख्यालय आपको बताना है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा श्री गंगानगर है, वो जिला मुख्यालय सबसे नज़दीक स्थित है। स आपका सही जवाब है। यदि आपको पूछ लिया जाए सबसे दूर कौन सा है तो आपका आंसर है वो बीकानेर हो जाएगा, ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि सीमावर्ती जो चार जिले हैं उनका ही ऑप्शन रहता है। जिला प्रतापगढ़ कब अस्तित्व में आया, यानी प्रतापगढ़ जिला कब बना? तो आपको पता है वसुंधरा राजे के काल में ये 2008 के अंदर बना था, 26 जनवरी 2008, ठीक है ना। तो ये याद रखेंगे आप, प्रतापगढ़ भी अभी तक नवीनतम जिला ही है क्योंकि उसके बाद किसी भी स्थान को जिला घोषित नहीं किया गया है। अगला सवाल है आपके राज्य के कितने जिलों की अंतर्राज्यीय सीमा दो दो सीमावर्ती राज्यों से लगती है, यानी दो दो से लगती हो ऐसे बताने, एक से तो बहुत सारों की लगती है, दो दो राज्यों से लगे ऐसे कितने जिले हैं? तो ऐसे जिले हैं चार। कौन कितने जिले हैं भाई? चार जिले हैं। आपको पता है छह जिले हो सकते थे लेकिन बाड़मेर और गंगानगर है वो अंतर्राष्ट्रीय होने के कारण कट गए और पीछे केवल चार जिले ही रहे हैं जिनकी दो दो राज्यों के साथ सीमा लगती है। आगे बढ़ेंगे, झालावाड़ राजस्थान के किस भाग में स्थित है? झालावाड़ राज्य है वो राजस्थान के किस भाग में है? तो आपको पता होगा झालावाड़ है वो दक्षिणी पूर्वी भाग के अंदर स्थित है। बी आपका सही जवाब होगा, यानी झालावाड़ है वो दक्षिणी पूर्व, यानी पूर्व से दक्षिण की ओर और दक्षिण से पूर्व की ओर वहाँ बीच में स्थित है। तो ये आप आंसर भी देख पा रहे हैं साथ में। चित्तौड़गढ़ का सीमावर्ती जिला समूह कौन सा है, यानी चित्तौड़गढ़ के पड़ोसी जिलों के नाम आपको यहाँ पर बताने हैं। प्रतापगढ़, उदयपुर, कोटा, बूंदी, भीलवाड़ा, या राजसमंद, प्रतापगढ़, उदयपुर, भीलवाड़ा, डूंगरपुर, या प्रतापगढ़, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा। तो चित्तौड़गढ़ के बिल्कुल भाई पास में है वो है अ आपका सही जवाब हो जाएगा। प्रतापगढ़, उदयपुर, कोटा, बूंदी और भीलवाड़ा ये पांचों ही चित्तौड़गढ़ के पड़ोसी जिले हैं। क्या सही आंसर है भाई? ए आपका सही आंसर है। ये आप देख पा रहे हैं प्रतापगढ़, उदयपुर, कोटा, बूंदी और भीलवाड़ा इसका सही जवाब है।
उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला राजस्थान की सीमा पर स्थित है? आपके सामने चार जिलों के नाम दिए गए हैं, आपको उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है राजस्थान की सीमा पर यह बताना है। इटावा, मथुरा, मैनपुरी या फरीदाबाद। तो कौन सा भाई? सीमावर्ती जिलों में मथुरा आता है, ब आपका सही जवाब हो जाएगा। उन दस जिलों के नाम, सॉरी उत्तर प्रदेश के दो जिले ही मिलते हैं तो आपको उनका नाम ध्यान रखना है, और राजस्थान के दो जिले जो उत्तर प्रदेश की सीमा पर है उसका भी नाम याद रखना है। अगला है, राज्य की निम्न में से किस जिले की अंतर्राज्यीय सीमा न्यूनतम है? कौन सा जिला ऐसा है जिसकी अंतर्राज्यीय सीमा यानी राज्य के साथ सीमा सबसे कम लगती है? तो ऐसा जिला है भाई बाड़मेर। कौन सा जिला है? बाड़मेर जिला है जिसकी अंतर्राज्यीय सीमा सबसे कम है, क्योंकि आपको पता होगा इसकी अधिकतर सीमा है वो अंतर्राष्ट्रीय है, पाकिस्तान के साथ में लगती है। ये देख लीजिए आप, बाड़मेर आपका सही जवाब है। न्यूनतम जनसंख्या वाला संभाग कौन सा है? क्या पूछा है? न्यूनतम जनसंख्या वाला संभाग कौन सा है? तो कोटा है वो सबसे कम जनसंख्या वाला संभाग है। ठीक है, कौन सा भाई? कोटा है वो न्यूनतम जनसंख्या वाला संभाग है, क्योंकि इसके अंदर चार ही जिले हैं और उनकी जनसंख्या भी काफ़ी कम है, शहरी ज़्यादा है लेकिन बाकी कम है। अगले सवाल की ओर बढ़ेंगे। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला संभाग कौन सा, यानी सबसे ज़्यादा जो लड़के हैं वो लड़कियों पर उनकी संख्या, यानी महिलाओं पर पुरुषों की सबसे ज़्यादा संख्या कौन से संभाग में? अजमेर संभाग, जयपुर संभाग, कोटा संभाग या उदयपुर संभाग। तो डी आपका सही जवाब है, द उदयपुर संभाग है वो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला संभाग है। ये आप आंसर भी देख पा रहे हैं। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला संभाग कौन सा है? अनुसूचित जनजाति यानी एसटी सबसे ज़्यादा कौन से संभाग में? तो आपको पता है एसटी वाले जिले हैं वो है बांसवाड़ा है, डूंगरपुर है, उदयपुर है। तो सही आंसर भी क्या होगा भाई? उदयपुर हो जाएगा बिल्कुल। उदयपुर के अंदर सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति यानी एसटी के लोग निवास करते हैं। तो ये देख लीजिए आप, उदयपुर आपका सही जवाब है। दो बार अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला संभाग कौन सा है? एक ऐसा संभाग है जो दो बार अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है, यानी एक बार अंतर्राज्यीय सीमा टच होता है उसका, उसके बाद उसका कनेक्शन कट जाता है और फिर अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। तो आपको पता होगा उस जिले के एक बार इस तरह से आकृति भी है साथ में, जिस तरह श्रीलंका लटकता है ना, इसी तरह से एक अलग से सीमा बनी हुई है। तो चलिए इसका सही जवाब भी है आपके उदयपुर संभाग। कौन सा भाई? उदयपुर संभाग, द आपका सही जवाब है। तो चित्तौड़गढ़ जिला है उसका बीच में, इसलिए वो दो बार कट करता है, इसलिए दो बार सीमा बनाने वाला अंतर्राज्यीय संभाग है वह उदयपुर हो जाएगा। और जिला पूछे तो चित्तौड़ को दो बार वाला कहा जाता है। ठीक है, न्यूनतम अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला संभाग कौन सा है? यानी ऐसा संभाग जो अंतर्राज्यीय सीमा सबसे कम बनाता है। आपको पता है सबसे बीच में कौन सा है, वही इसका आंसर होगा। तो सीधी सी बात है, अजमेर इसका सही जवाब है। अजमेर सबसे कम अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है।
सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत वाला संभाग कौन सा है? ऐसे संभाग का नाम बताता बताना है तो सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति यानी एससी के लोग प्रतिशत के आधार पर रहते हैं। किसके आधार पर पूछा भाई? जनसंख्या नहीं, प्रतिशत के आधार पर। तो सही आंसर क्या होगा? बीकानेर, जोधपुर, जयपुर या अजमेर। तो सही जवाब है वो है जयपुर, क्योंकि जयपुर के अंदर सबसे ज़्यादा एससी के लोग जयपुर संभाग के अंदर रहते हैं। तो जयपुर इसका सही जवाब हो जाएगा। निम्न में से सर्वाधिक साक्षरता वाला संभाग कौन सा है? सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा संभाग, सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग कौन से संभाग में रहते हैं? ये आपको सही आंसर बताना है। कोटा, जयपुर, अजमेर या भरतपुर। तो आपका सही जवाब क्या होगा भाई? बिल्कुल होगा जयपुर। जयपुर के अंदर सबसे ज़्यादा साक्षरता है। जयपुर संभाग सबसे ज़्यादा साक्षर जिला है, क्योंकि जयपुर के अंदर आपको पता है कौन से जिले आते हैं? सीकर, झुंझुनू। और सबसे ज़्यादा पढ़ाए पढ़े लिखे लोग, शिक्षित लोग सीकर, झुंझुनू, जयपुर के हैं। तो बी आपका सही जवाब हो जाएगा। वर्तमान में राजस्थान के छः जिलों वाले कितने संभाग है आपको बताना है कि कितने संभाग है जिनमें छः छः जिले हैं। तो ऐसे हैं बिल्कुल दो आपको पता होगा कौन कौन से भाई, उदयपुर और जोधपुर। ठीक है ना, उदयपुर और जोधपुर संभाग है जो छः छः जिलों वाले हैं। तो आपके ये सही जवाब हो जाएगा बी दो। ठीक है भाई, आगे बढ़ेंगे। टोंक जिला किस संभाग के अंतर्गत आता है? टोंक जिला कौन से संभाग में? जयपुर संभाग में, अजमेर संभाग में, कोटा संभाग में या भरतपुर संभाग में? तो टोंक जिला है वो अजमेर संभाग के अंदर है। बी आपका सही जवाब है। ये जो आप पीडीएफ देख पा रहे हैं उसको प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने नीचे व्हाट्सएप का ग्रुप का लिंक दे रखा है, उसको ज्वाइन करें और पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। उसके अलावा संपूर्ण तैयारी आपको Anil classes पर करवाई जाएगी BSTC पीटीईटी की। तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो नियमित देखें। जल्दी ही लाइव क्लासेस शुरू की जाएगी। बीएसटीसी के फॉर्म है वो अगले सप्ताह से भरे जाएंगे, ऐसी सूचना प्राप्त हो रही है। तो आप सभी अपने डॉक्यूमेंट्स हैं वो तैयार रखें, उसके बारे में मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। बीकानेर जिले का क्षेत्रफल कितना होगा यदि ये राजस्थान राज्य के कुल क्षेत्रफल का आठ पॉइंट आठ तीन प्रतिशत अंश रखता है? कितना रखता है भाई? आठ पॉइंट आठ तीन प्रतिशत। तो आपको इसका अंश ज्ञात करने के लिए क्या करना है, जो चौंतीस बाईस उनचालीस है उसके अंदर सौ का भाग लगाना है और उसको आठ पॉइंट आठ तीन से गुणा कर देना है, तो आपको उसका जो क्षेत्रफल है वो प्राप्त हो जाएगा और वो होगा तीस हज़ार दो सौ उन्नीस वर्ग किलोमीटर। डी आपका सही जवाब है। बीकानेर आपको पता है क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का दूसरा सबसे बड़ा जिला है। ठीक है, तीसरे स्थान पर बाड़मेर है, पहले पर जैसलमेर है।
आगे बढ़ेंगे, निम्न में से वह जिला जिसकी सीमा चित्तौड़गढ़ जिले से नहीं मिलती, चित्तौड़गढ़ से नहीं मिलने वाला जिला बताना है। तो आंसर आपको थोड़ा दिख गया होगा पीडीएफ ऊपर नीचे होने से, झालावाड़ इसका सही जवाब होगा। द आपका सही जवाब है, जिसकी सीमा चित्तौड़गढ़ से नहीं मिलती। निम्न में से कौन सा नाम जालोर क्षेत्र या जिले से संबंधित नहीं है? तो जाबलीपुर बिल्कुल जालोर का पूर्व नाम है, जालपुर भी जालोर को कहा जाता था, भीनमाल नगरी है वो जालोर में है, सिवाणसी है वो डी आपका सही जवाब है, उसका जालोर से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि सिवाणसी सिवाना का प्राचीन नाम कहा जाता है। तो सिवाणसी आपका सही जवाब हो जाएगा। गांव की सीमा के लिए प्रयुक्त शब्द कौन सा है? जो गांव की सीमा है उसके लिए प्रयुक्त शब्द आपको बताना है। डीमडू, कांकड़, गोरमो या मगरा। तो अपने यहाँ क्षेत्र के अंदर कांकड़ भी कहा जाता है, लेकिन गांव की सीमा के लिए सही प्रयुक्त शब्द है वो गोरमो है। तो सी आपका सही जवाब है। गोरमो शब्द है वो कांकड़ के लिए यानी गांव की सीमा के लिए प्रयुक्त होता है। कांकड़ कोई स्थानीय भाषा का शब्द है इसलिए इसको मान्यता नहीं है। गोरमो आपका सही जवाब हो जाएगा। निम्न में से किस जिले का क्षेत्रफल सबसे कम है? ये चार जिले दिए गए हैं, इनमें आपको सबसे कम क्षेत्रफल किसका है ये बताना है। जयपुर का, चूरू का, कोटा का या पाली का। तो इस जिलों के अंदर सबसे कम क्षेत्रफल है वो कोटा का है। स आपका सही जवाब है। क्या है भाई? स आपका सही जवाब है कोटा। रामदेवरा जैसलमेर जिला मुख्यालय से किस दिशा में स्थित है? जैसलमेर से रामदेवरा किधर है? तो जैसलमेर है वो आपको पता है पश्चिम के अंदर, लगभग उत्तर पश्चिम के अंदर आया हुआ है, और रामदेवरा है वो बिल्कुल इधर दिशा में यानी पूर्व दिशा की ओर स्थित है। कौन सी दिशा में भाई? पूर्व दिशा के अंदर स्थित है। पूर्व दिशा यानी सूर्य उदय होता है उस तरफ रामदेवरा जैसलमेर से पड़ता है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे। उनतीसवें जिले के रूप में गठित धौलपुर का क्षेत्र पूर्व में किस जिले का भाग था? उनतीसवां गलत लिख दिया यहाँ पर, सत्ताईसवें जिले के रूप में, ठीक है ना। धौलपुर सत्ताईसवां जिला था, उनतीसवां मिसप्रिंट हो गया है। तो धौलपुर जो सत्ताईसवां जिला बना था उसका क्षेत्र पूर्व में किस जिले का भाग था यानी कौन से जिले के साथ में था? तो ये भरतपुर जिले के साथ में था। भरतपुर से इसको अलग किया गया है, केवल भरतपुर स आपका सही जवाब होगा, बाकी किसी जिले का मिक्स नहीं है। भरतपुर के दो भाग किए गए, धौलपुर और भरतपुर, ठीक है। तो आपका स सही जवाब हो जाएगा। अब अगला है राजस्थान का तैंतीसवां जिला जो 2008 में बना कौन से संभाग में है? प्रतापगढ़ जिला जो बनाया गया उस कौन से संभाग में भाई? तो उदयपुर संभाग में। डी आपका सही जवाब है, उसकी वजह से उदयपुर संभाग के अंदर छह जिले हो गए हैं। आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है सवाई माधोपुर जिले की सीमा राजस्थान के किस जिले से नहीं लगती है? यानी सवाई माधोपुर जिला है वो कौन से जिले से कनेक्ट नहीं है? इन जिलों में से धौलपुर, दौसा, कोटा या टोंक। तो धौलपुर आपका सही जवाब है। धौलपुर से सवाई माधोपुर है वो टच नहीं होता है। अ आपका सही जवाब हो जाएगा। रोजाना नियमित क्लासें Anil classes पर लगती रहती है, तो उसको ज़रूर देखें। जल्दी ही शिक्षण अभिक्षमता मेंटल एबिलिटी की क्लासें हैं वो भी अपलोड की जाएगी और राजस्थान जीके की क्लास है उसको लाइव शुरू किया जाएगा, तो आप बिल्कुल तैयार हो जाएं, जल्दी ही लाइव क्लासें होगी। समय आप कमेंट बॉक्स में बता दें कि शाम का समय कौन सा ठीक रहेगा, कितने बजे से लाइव क्लास शुरू की जाए। किन दो संभागों का क्षेत्रफल लगभग लगभग समान है, एक जितना है? तो सही जवाब है आपका उदयपुर और जयपुर संभाग है, इनका क्षेत्रफल लगभग लगभग बराबर है। ब आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, तो उदयपुर जयपुर इसका सही आंसर है। निम्न में से किन दो जिलों का क्षेत्रफल निकटतम समान है, यानी ऐसे दो जिले आपस में बताने हैं जिनका क्षेत्रफल लगभग लगभग समान है। तो यहाँ सही आंसर आपका हो जाएगा करौली और बांसवाड़ा जिले हैं, इनका क्षेत्रफल एक जितना है। अ आपका सही जवाब हो जाएगा। जोधपुर संभाग के क्षेत्रफल के एक तिहाई क्षेत्रफल वाला राजस्थान का संभाग कौन सा है, यानी जोधपुर संभाग जितनी दूरी में फैला हुआ है उसका एक बट्टा तीन भाग के अंदर ही एक संभाग है, मात्र एक बट्टा तीन, एक तिहाई का मतलब है केवल तीसरा भाग ही कौन सा संभाग है आपको बताना है। तो उदयपुर संभाग है वो बहुत छोटा है, इस हिसाब से जैसे जोधपुर के हिसाब से देखा जाए तो एक तिहाई भाग के अंदर ही फैला हुआ है। अ आपका सही जवाब है। तो vidio आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना है और दोस्तों के साथ शेयर करना है, vidio को लाइक करना है, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना है। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे रखा है, उसको ज्वाइन करना है और वहां से आपको पीडीएफ है वो मिल जाएगी। और इसी के साथ लाइव क्लासों के लिए टाइम है वो भी आपको बताना है कमेंट करके कि शाम का समय कौन सा ठीक रहेगा। शिक्षण अभिक्षमता, मेंटल एबिलिटी, हिंदी और अन्य सभी तरह के जो सवाल आएंगे उसकी videos आपको Anil classes पर मिलते रहेंगी। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।